Hello friend, welcome to export import learning channel. आज के सेशन में हम समझेंगे कुछ interview क्वेश्चंस। ठीक है, इन क्वेश्चनों को समझने के बाद हमें export की वर्किंग प्रोसीजर समझ में आएगा। सो एक एक क्वेश्चन को ध्यान से समझें। इसमें हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या रहती है, हमें किस प्रकार से वर्किंग करनी होती है और एक कंपनी एक एम्प्लॉय से क्या चाहती है जिससे कि कंपनी को इफ़िशिएंट वर्क मिले। ठीक है, कंपनी चाहती है कि हम एम्प्लॉय से कैसे वर्क ले, तो क्या क्या हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है टुवर्ड our company, वो हम इस सेशन में समझेंगे। ठीक है, as a export import manager. ठीक है, यहाँ पे अगर बात करें तो जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है वो to follow, take follow and coordinate for start to end process for import export shipment till delivery at warehouse. Start to end process का मतलब यह था कि जैसे हमने गुड्स को डिस्पैच किया, वहाँ से लेके जब तक गुड्स फाइनल destination तक पहुँचते हैं तो इंटायर जो एक्टिविटीज़ है वो क्या-क्या होती है उसको फॉलो करना, उसमें आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या बनती है इन एक्टिविटीज़ में, उसको टाइमली करना। तो कैसे, जैसे फॉर एग्जांपल हम कोई गुड्स का export करते हैं तो हमें सबसे पहले हमें अपने सी एच ए को इन्फॉर्म करना होता है। ठीक है, C H A shipping line या एयरलाइन बुक करती है, उसके बाद एम्प्टी कंटेनर या व्हीकल भेजती है जिससे हमारे गुड्स कस्टम में पहुंचते हैं, कस्टम में एग्जामिनेशन होती है, डॉक्यूमेंटेशन प्रोसेस होता है। उसके बाद शिपमेंट आपकी सी पोर्ट या एयरपोर्ट पे पहुंचती है तो हमें डॉक्यूमेंट मिलते हैं सी एच ए की तरफ से, जैसे एयरवे बिल, shipping बिल और Bill of lading. इन डॉक्यूमेंट के बेस पे हम फिर ये डॉक्यूमेंट बैंक में लगाते हैं फॉरेन पेमेंट के लिए। ठीक है, इधर हमारी शिपमेंट फॉरेन, फॉरेन के लिए मतलब हमारे destination के लिए यहाँ से इंडिया से डिपार्च कर जाती है और हम इधर डॉक्यूमेंट बैंक में लगा देते हैं। ठीक है, तो डॉक्यूमेंट लगने के बाद ये डॉक्यूमेंट हमारे कंसाइनी के पास जाएंगे, उन डॉक-, वो डॉक्यूमेंट से वो अपनी शिपमेंट छुड़ाएगा, फिर पेमेंट करेगा। ये प्रोसीजर होता है। तो पेमेंट का फॉलोअप लेना है। ठीक है, जैसे पेमेंट आती है हमें अपने export रजिस्टर में Invoice के अगेंस्ट ये पेमेंट मैनेज करनी है कि हाँ इतनी तारीख को इसकी पेमेंट आ चुकी है, इसकी पेमेंट अगर कम आई तो वो भी मेंशन करना है कि बैंक चार्जेस कितने लगे हैं। ठीक है, तो ये इंटायर प्रोसेस में हमें इन्वॉल्व होना है। इसके बाद जब ये प्रोसेस आपकी ख़त्म हो जाती है, पेमेंट आने के बाद हमें export के जो बेनिफिट होते हैं गवर्नमेंट की तरफ से वो भी शिपमेंट के अगेंस्ट लेने हैं। जैसे, जैसे आपका ई पी सी जी का एप्लीकेशन पूरा करवाना है, एडवांस का करवाना है, या एम ई I S licence का करवाना है। फाइल, अ, वैसे तो एम ई आई सब, अ, डिसकंटिन्यू हो गया है, तो R O D T P scheme है उसका क्लेम करना है। जैसे इसके अलावा <clears throat> और भी जो ला-, लाइसेंस फॉर्मेलिटीज़ होती है, ड्रॉबैक देखना है, ये सारी एक्टिविटीज़ है जो स्टार्ट से लेके एंड तक उसमें इन्वॉल्व होना है और उनको फॉलो लेना है, फॉलोअप करना है। ये एक जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अगर दूसरी स्टेप की बात करें तो coordinate with the clearing and forwarding agent for checklist and timely filing the bill of entry.
ठीक है, यहाँ पे हमें अपने सी एच ए एजेंट से फॉलोअप लेना है, जो हमारे गुड्स का क्लियरेंस करवाता है। Export के केस में, Export के केस में जो गुड्स होंगे आपके वो एग्जामिन होंगे। उसके बाद जो हम जो कमर्शियल Invoice देते हैं उसके बेस पे जो checklist फाइल होकर हमें अप्रूवल के लिए आती है उसको हमें चेक करना है, वेरीफाई करना है और वापस को भेजना है। फिर इसके बाद जब shipping bill number generate हो जाते हैं तो वो डॉक्यूमेंट के साथ लगाना है। ठीक है, Import के केस में हमें timely bill of entry file करवानी है। ऐसा नहीं कि वहाँ से गुड्स डिस्पैच हो गए पोर्ट पे पड़े, हमने Bill of entry file नहीं करवाई और हमारी डिटेंशन लगती जा रही है, डेमरेज लगता जा रहा है, जो कि आपको पता होगा फाइव थाउजेंड रुपये after twenty four hour start हो जाते हैं, पर डे पाँच फाइव थाउजेंड लगते हैं और तीसरे दिन के बाद ये दस हज़ार लगने लग जाते हैं। तो ये चीज़ हमें ध्यान रखनी है कि हमारी इस रिस्पॉन्सिबिलिटी कंपनी के लिए क्या है। अगर हम टाइमली नहीं फॉलो करेंगे तो फिर कंपनी को ये पेनल्टी भरनी पड़ेगी, जैसे गुड्स आपके पोर्ट पे पड़े और आप Bill of entry file नहीं करवा रहे हैं। तो इसके लिए जो सिंपल सा प्रोसीजर ये है कि जैसे ही आपकी <clears throat> कंसाइनी गुड्स को वहाँ से Export कर रहा है हमारे लिए, यहाँ पे हम इम्पोर्टर हैं, तो डॉक्यूमेंट हमें भेजता है तो हमें देखना है कि इसका ई टी ए क्या है, इसमें टाइम ऑफ अराइवल क्या है। ठीक है, उसके बेस पे हमें अपनी Import प्रिपरेशन कर लेनी है। Import प्रिपरेशन में हमें करना क्या है, डॉक्यूमेंट हमें सी एच ए को भेजना है। हमारी मेन इंपॉर्टेंट प्रायोरिटी ये है कि ये वो Bill of entry file कर दे। ठीक है, तो जैसे हम ये checklist के लिए हम भेजते हैं तो वो हमें checklist के लिए रिप्लाई करता है ड्राफ्ट बना के कि डॉक्यूमेंट्स डिटेल्स जो फिल की गई वो ओके है कि नहीं है, फिर वो हम उसको अप्रूव कर देते हैं। इसके बाद जो फिर क्या होता है कि वो Bill of entry file हो जाती है, तो यहाँ की प्रोसीजर ख़त्म हो जाता है। ठीक है, तो इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है कि टाइमली ये होता रहे। ठीक है, scrutiny of import invoice and shipping documents as per custom and trade compliance. ठीक है, जो Import Invoice और अदर shipping डॉक्यूमेंट की हमें जांच करनी है, चेक करनी है, वेरीफाई करना है कि जो गवर्नमेंट और कस्टम के जो कंप्लायंस है वो फॉलो कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। ठीक है, जैसे एच एस कोड हो गया, item description against H S code सही है कि नहीं है। इसके अलावा जो अगर Export की बात करें तो हमें प्रेजेंट मार्केट वैल्यू डिक्लेयर करनी है। ठीक है, और कस्टम के अकॉर्डिंग ड्रॉबैक मिलता है तो हमें अकाउंट हमारा उसमें सही डला कि नहीं डला, ए डी कोड सही है कि नहीं है। ठीक है, वेट और डायमेंशन चेक करनी है कि हमने अपनी shipping बिल में जो फाइल करवाई है वो ओके है कि नहीं है, अदरवाइज़ वहाँ से आपको डेमरेज चार्जेस लग सकता है, वेट डिफरेंस चार्जेस लग सकता है। तो ये चीज़ें हमें एज़ पर कस्टम एंड जो ट्रेड कंप्लायंस है उसके अकॉर्डिंग फॉलो करनी है। जैसे आप यहाँ से यूएस को गुड्स भेज रहे हैं तो यूएस की जो I S F filing है उसके अकॉर्डिंग हमें पहले से ही उनको ट्वेंटी फोर आवर्स पहले से हमें उनको डॉक्यूमेंट सेंड करने होते हैं कस्टम को, तो वो वहाँ की कस्टम की रिक्वायरमेंट है वो हमें फॉलो करनी है। ठीक है, तो जो भी एज़ पर कंट्री वाइज जो भी वहाँ की रिक्वायरमेंट है उसको फॉलो करना है टाइमली टाइम, ठीक है, इससे कि प्रॉब्लम ना आए, अदरवाइज़ वहाँ पे पेनल्टी भी लग सकती है। यूएस, यूएस के जो पोर्ट है वहाँ पे हम अगर पहले से I F से फाइलिंग नहीं करते हैं तो हमें पेनल्टी लगती है, तो उस चीज़ का ध्यान रखना है। हमें अपनी कंपनी को पेनल्टी से बचाना है, मतलब हम, हमें अपनी जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी करनी है। अगर नेक्स्ट, नेक्स्ट हम पढ़ते हैं तो maintain daily status report and share with the concern team members and daily basis. ठीक है, आपको D S R report prepare करनी है, मतलब D S R daily status report जो होती है उसमें हमें देखना है कि आज की तारीख में हमने कितनी शिपमेंट डिस्पैच की, उनकी गाड़ी व्हीकल नंबर क्या है, कंटेनर नंबर क्या है, उनकी वैल्यू क्या है, ठीक है, कौन सी करेंसी में की है, इसके अलावा उसकी बिल्डिंग नंबर क्या है, बी एल नंबर क्या है, जो भी इंपॉर्टेंट डिटेल्स जो कॉलम बने होते हैं डी एस आर में वो फिल करने हैं और वो हमें शेयर करनी है अपनी टीम मेंबर के साथ daily wise. Next, ensure timely clearance of logistic vendor bill. ठीक है, जो हमारे सी एच एस होते हैं, हमारे वेंडर्स होते हैं, हमारे कंसल्टेंट होते हैं जो हमारी हेल्प करते हैं, जैसे सी एच ए हमारे कस्टम के में हेल्प करता है, शिपिंग लाइन हमारे गुड्स को one country to another country deliver करती है, एयरलाइन भी करती है। ठीक है, इसी प्रकार से कुछ कंसल्टेंट होते हैं जो हमारे लाइसेंस फॉर्मेलिटी पूरी करते हैं डी जी एफ टी पे, तो इनके बिल हमें टाइमली प्रोसेस करना है क्योंकि वो, वो हमारी, हमें सर्विस देते हैं और पहले से पेमेंट कर देते हैं। ठीक है, तो वो पेमेंट उनको टाइमली जानी चाहिए, ये भी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है ताकि वो उनकी वर्किंग स्मूथली रहे। नेक्स्ट पे अगर जाते थे, continuously review freight cost and transportation rate for the vendor negotiation. ठीक है, कंटिन्यूसली रिव्यू करने हमें फ्रेट फॉरवर्डर के जो बिल आ रहे हैं, यहाँ पे बात ये हो रही है कि रेट नेगोशिएशन हमें कैसे करना है। हम, हम या तो वीकली या मंथली हम रेट ले सकते हैं, तो मंथली रेट लें या फिर फिफ्टीन डेज़ में रेट लें, हमें अपने कंपिटिटिव रेट लेने। जैसे हमारे पास चार पाँच सी एस ए हैं तो उनको हमें भेजना है कि हमें ये शिपमेंट इस कंट्री से मंगानी है, आप हमें रेट दो, किस रेट पे दोगे, एक हमें पूरा फॉर-, फॉर्मेट बना के भेजना है उनको कि भाई हमारी शिपमेंट यहाँ से यहाँ जाएगी, इसका कितना खर्चा होगा, ऐसे मतलब उसको पूरा सिस्टमेटिक फॉर्मेट में बना के भेजना है ताकि वो अंडरस्टैंड कर पाए कि हाँ इसका चार्ज इतना लगेगा। जैसे फॉर एग्जांपल हमारे गुड्स यहाँ से, अ, नोएडा के किसी प्लांट से जा रहे हैं, अ, यूएस जा रहे हैं, तो उसमें हमें ब्लॉक बनाना है कि, अ, फैक्ट्री टू आईसीडी जो ट्रांसपोर्टेशन लगेगी उसका खर्चा दो हमें, फिर आईसीडी टू इनलैंड जो आपका सी पोर्ट है या एयरपोर्ट है वहाँ तक का कितना खर्चा है वो, वो इनलैंड चार्जेस के खर्चे दो। इसके अलावा स-, ए, आप फ्रेट कितना लगेगा शिपिंग लाइन से, वो शिपिंग लाइन से अलग से भी ले सकते हो, अगर सी एच ए आपका इसमें हेल्प करा तो उससे भी ले सकते हो। तो जो बेस्ट रेट, रेट हमें सी एच ए देगा उनके हम रि-, रि-, हम क्या करेंगे, उसको इवैल्यूएशन करेंगे और अपने सी एच ए से उसको चेक करवा के भेज देंगे। सी एच एस से, सॉरी सी एच एस नहीं, हमारे मैनेजर से चेक करवाएँगे और अप्रूव करके उसके बेस पे हम शिपमेंट उस सी एच ए को ही देंगे ताकि हमें कंपनी को इसको प्रॉफिट मिले। Responding to customer inquiry and referring client to proper channel. जो कस्टमर की इंक्वायरीज होती है उसको हमें रिस्पॉन्ड करना है इमीडिएटली। जैसे हमारे गुड्स वहाँ पे पहुँचे और वो बोल रहा है कि हमें ये चीज़ डैमेज मिली है, तो उसके अगेंस्ट हमें अपने सीनियर से बात करके उसकी एफ ओ सी शिपमेंट भेजनी है। जैसे हमने एक कंटेनर भेजा था, उसमें कुछ पार्ट्स उसको कम मिले, तो हम उनसे ये नहीं कह सकते कि यार हमने तो भेजे थे यार, वो कहाँ रास्ते में खो गई या क्या हुआ, ऐसा नहीं, हमें उसको दोबारा भेजने पड़ेंगे अगर वो कह रहा है कि हमें नहीं मिले तो। तो उसके लिए हमें फिर से एयर शिपमेंट के थ्रू जो मिसिंग पार्ट है वो भेजने हैं। तो जो, जो हमारी कस्टमर की जो रिस्पो-, जो रिक्वायरमेंट है उसको फुलफिल करना हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट है यहाँ पे वर्क। इसके अलावा referring client to proper channel, उनको प्रॉपर चैनल के अकॉर्डिंग गाइडलाइन देनी है। अगर हमारा कोई ऐसा प्रोडक्ट है तो वो उसको यूज़ नहीं कर पा रहे तो उसको हमें एक प्रॉपर वे में इन्फॉर्म करना है कि ये प्रोसीजर है इसका यूज़ करने का, या इसको इंस्टॉलेशन इस प्रकार से होगा, ठीक है। तो ये चीज़ों का हमें ध्यान रखना है, हमें पूरा अपने कस्टमर को पूरी तरह से सेटिस्फाई करना है। नेक्स्ट है ensuring the that quality service provided meet to require standard. जो रिक्वायर स्टैंडर्ड है इंटरनेशनल, उसके अकॉर्डिंग हमारा प्रोडक्ट जो है वो क्वालिटी दे रहा है कि नहीं दे रहा है, इस चीज़ का हमें ध्यान करना है, ध्यान रखना है। अगर हमारे, हमारे कस्टमर ने हमने कंप्लेंट की है कि जो आपका प्रोडक्ट है वो गुड अच्छा नहीं वर्क कर रहा है जैसा आपने बताया था, तो फिर उसके अकॉर्डिंग हमें अपनी क्वालिटी टीम से इन्फॉर्म करना है, उनको बताना है कि ये ये प्रॉब्लम्स आ रही है, तो उस पर एक काउंटर मेजर लिया जाए ताकि नेक्स्ट टाइम ऐसा प्रॉब्लम ना आए। ओके, सो इस छोटे से सेशन में हमने समझने की कोशिश की क्या वर्किंग प्रोसीजर क्या होता है। इसका एक सेकंड पार्ट भी है, उसमें काफ़ी सारी चीज़ें हैं, वो हम नेक्स्ट सेशन में समझने की कोशिश करेंगे। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि एक वर्किंग प्रोसीजर में बहुत इंपॉर्टेंट होता है। समझने के बाद हमें ईजीली समझ में आने लग जाता है कि एक इंटरनेशनल वर्किंग प्रोसीजर क्या होता है, एक एक्सपोर्ट और Import की वर्किंग प्रोसीजर क्या होता है। सो गाइस, आज के सेशन में इतना ही। Thank you for watching this session. Please like and subscribe and share this video. Thanks, thank you for watching.